इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी black and white photo को रंगीन फोटो में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो। हालांकि इस काम को अगर आप मैनुअली करने जाओ तो आपको घंटों लग सकते हैं, बट एआई की मदद से आप इसे सेकेंड्स में भी कर सकते हो। आपको बस उस black and white photo को एआई को दिखाना है और एआई खुद ही गेस कर लेगा कि उसमें कौन से कलर आने चाहिए। सो इस वीडियो की मदद से आप अपने पुराने फ़ोटो या अपने दादा की फ़ोटो या उनसे भी पुरानी फ़ोटो जो कि ब्लैक एंड वाइट में खींची गई होगी उन्हें भी रंगीन कर सकते हो। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, सो वीडियो पे बने रहें और वीडियो को पूरा देखें। तो इस काम को करने के लिए मैंने एक black and white photo download कर लिया। आप देख सकते हो हमारी black and white photo कुछ इस तरीके की है और मैं इसे अब रंगीन करने जा रहा हूँ। तो उसके लिए हम लोग चलते हैं अपने ब्राउजर में। आपको ब्राउजर में आना है और यहाँ पे सिंपली अगर सर्च करना है colourise photo, colourise image, आपको ये सर्च करना है, ये कीवर्ड। जैसे ही आप सर्च करोगे आपको बहुत सारे साइट दिख जाएंगे जो कि simple black and white photo को कलर में कन्वर्ट करते हैं। आपको इस वाले साइट पे जाना है, colourise image online, www.img2go.com। मैं इस पे जा रहा हूँ। यहाँ आने के बाद यहाँ आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आप URL से भी फोटो यहाँ ला सकते हो या फिर ड्रॉप बॉक्स में अगर आपने फोटो को अपलोड कर रखा है तो यहाँ पे आप ला सकते हो, या फिर अगर गूगल ड्राइव पे आपकी फ़ोटो है तो उसे भी आप डायरेक्टली यहाँ ला पाओगे। लेकिन अगर आप अपने लैपटॉप या पीसी से अपलोड करना चाहते हो तो सिंपली आपको चूज फाइल पे क्लिक करना है और यहाँ क्लिक करने के बाद आपको वो वाली फाइल चूज कर लेनी है ब्लैक एंड वाइट। मैं ये वाली फाइल चूज कर लेता हूँ और मैं सिंपली ओपन वाले बटन पे क्लिक करूँगा। अभी कुछ टाइम लेगा अपलोड होने के लिए। आप देख सकते हो ये हमारी अपलोड हो गई है। और उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे टारगेट फॉर्मेट चूज करना है कि आप किस फॉर्मेट में चाहते हो अपनी रंगीन फोटो को। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने एआई को बता देना है कि ये जो फोटो है वो नेचर एंड पीपल की है या फिर किसी जेनरिक की है। तो मैं यहाँ नेचर एंड पीपल पे ही सिलेक्टेड रहने दूंगा। उसके बाद यहाँ एक रेंडरिंग फैक्टर मांगा जाता है जो कि आपको अपने अकॉर्डिंग चूज कर लेना है। मैं यहाँ 25 ले रहा हूँ। ये चूज कर लेने का आपको सिंपली यहाँ स्टार्ट वाले बटन पे क्लिक करना है और ये थोड़ा टाइम लेगा। उसके बाद ये आपकी black and white photo को कलर फोटो में कन्वर्ट कर देने वाला है। प्रोसेस खत्म होते ही कुछ इस तरीके का इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगा और आपकी फ़ोटो जो है वो अपने आप डाउनलोड हो जाएगी। आपको सिंपली उसे ओपन कर लेना है और आप देख सकते हो ये वाली फ़ोटो हमारी कलर्ड हो गई है। ये हमारी पूरी की पूरी ब्लैक एंड वाइट थी पहले। उसके बाद आप इस फोटो को अपनी क्लाउड पे भी स्टोर कर सकते हो या फिर इसे डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हो अगर आपका ऑटोमेटिकली डाउनलोड नहीं होता है, या फिर अगर आप इसे जिप फाइल में चाहिए तो आप जिप फाइल में भी जा सकते हो। और अगर आपको इसे डिलीट करना है, दूसरी फाइल अपलोड करना है तो यहाँ डिलीट वाले बटन से डिलीट भी कर सकते हो, या फिर आपको अगर फॉर्मेट चेंज करना है तो आप यहाँ से फॉर्मेट भी चेंज कर सकते हो। उसके अलावा यहाँ पे आप कंप्रेस कर सकते हो अगर आपकी इमेज की साइज बहुत ज़्यादा है तो इस ऑप्शन का भी आप यूज कर सकते हो।
इमेज को डॉक्यूमेंट में भी कन्वर्ट कर सकते हो। अगर इमेज का रोटेशन गड़बड़ है, 90 डिग्री है, तो आप इसे रोटेट भी कर सकते हो और इसे एडिट भी कर सकते हो। इसके अलावा आप अपने इमेज पे वाटरमार्क भी लगा सकते हो या फिर अपने इमेज को रिसाइज भी कर सकते हो। इतनी सारी फैसिलिटी आपको इस साइट पे देखने को मिल जाती है। इस मेथड का यूज करके आप अपने किसी भी black and white photo को कलर्ड में कन्वर्ट कर सकते हो। होप सो कि वीडियो को काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेरी आपके दिमाग में चल रही है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, और अगर कमेंट करने जा ही रहे तो रास्ते में आपको एक सब्सक्राइब का बटन भी मिलेगा, आप उसे भी दबा सकते हो। फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much.